बिना किसी मेहनत और बिना किसी खर्चे के आप किस तरह से अपने घर को संभाल सकते हो, किस तरह से अपने घर को Organize रख सकते हो, इसका फिर से एक वीडियो लेके फिर से मैं आ गई हूँ। हाय, मैं हूँ Kanika और इस चैनल पे मैं आपके लिए लेके आती हूँ बहुत सारी ऐसी वीडियो जो आपके घर और किचन से जुड़ी है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कुछ ऐसे Organization ideas जो आप बिना किसी पैसे या फिर बिना किसी मेहनत ही अपने घर पे ट्राई कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगने के पे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और आप मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेती हूँ। क्लीनिंग टाइम को रिड्यूस करने के लिए या फिर डेकोरेशन के लिए भी हम अपने जो डाइनिंग टेबल है वहाँ पे कवर लगाते हैं बहुत सुंदर सुंदर। लेकिन आप यहाँ पे अपने घर पे ही रहे सिंगल बेड शीट को भी अपने जो डाइनिंग टेबल है वहाँ पे इस तरह से बिछा सकते हो। ये देखिए, मेरे पास एक आ, इस तरह की बेड शीट थी जो कि मैं बहुत पहले यूज़ करती थी, लेकिन अभी इसका यूज़ नहीं हो रहा था तो डाइनिंग में भी मैं इसको यूज़ कर लेती हूँ। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है। तो सिंगल बेडशीट अगर आपके पास भी है बहुत प्यारा सा, तो आप इसको भी डाइनिंग के कवर की तरह यूज़ कर सकते हो। तो देखिए हमारा डाइनिंग जो है बिल्कुल नया लग रहा है और ये जो बेडशीट है ये बहुत ही अच्छी लग रही है हमारी डाइनिंग के ऊपर। तो ये देखिए हमारा एक नया लुक। तो दोस्तों यहाँ पे जो मेरी जो नेक्स्ट हैक है वो यही है कि आ, हम अच्छी वाली कभी-कभी सूट वगैरह ख़रीदते हैं या फिर साड़ी ख़रीदते हैं, तो इस तरह का जो आ, कपड़ों का जो बैग है जो जीप जीप के साथ आती है वो बहुत काम की ऑर्गेनाइज़र हम बना सकते हैं। जो ये जीप होते हैं ये भी बहुत ही अच्छी क्वालिटी की होती है और ये जो बैग्स होते हैं ये भी बहुत ही अच्छी क्वालिटी की आती है। तो इसको आप एज ए ऑर्गेनाइज़र की तरह घर पे यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैं रखती हूँ अपने आ, कुछ कुछ ब्लाउज़, अच्छे वाली ब्लाउज़ को मैं इस तरह के जो बैग्स है इस पे इस तरह से Organize करके रखती हूँ। तो ये देखिए हमारा एक ज़ीरो कॉस्ट ऑर्गेनाइज़र बहुत ही यूज़फुल है, बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है हमारे घर के लिए। तो आप इसका भी ट्राई करके देख सकते हो। तो दोस्तों हमारे घर पे रूम फ्रेशनर हम लोग यूज़ करते हैं, तो रूम फ्रेशनर जब भी ख़त्म हो जाएंगे तो इसका जो कैप है ये आप ऑर्गेनाइजेशन में यूज़ कर सकते हो। ये जो कैप है ये काफ़ी डीप होती है, तो यहाँ पे आप बहुत सारे छोटे-मोटे सामानों को अच्छे से Organize करके रख सकते हो। जैसे कि मैं ये जो अपना जो रूम फ्रेशनर ख़त्म हो गया था तो ये जो कैप है मैं इसको अपने ड्रेसिंग टेबल पे रखूँगी। तो यहाँ पे मैं अपनी जो डेली के जो सेफ्टी पिन्स वगैरह है या फिर हेयर क्लिप्स है इसको मैं बहुत अच्छे से यहाँ पे Organize करके रख सकती हूँ। ये देखिए। तो दोस्तों एक रूम फ्रेशनर की कैप भी हमें अपने ऑर्गेनाइजेशन में मदद कर सकते हैं। ये देखिए।
तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे मैं नेक्स्ट हैक की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ ये बैंगल जो अभी मैं यूज़ नहीं करती हूँ। ऐसी बैंगल्स हमारे पास रहती ही है जो हम अभी यूज़ नहीं करते हैं। तो ये जो बैंगल्स है इसके साथ भी आप अपने घर को Organize करने के लिए एज ए ऑर्गेनाइज़र की तरह इन बैंगल्स को आप यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक बैंगल पे अपना जो ये टॉयल है इसको इस तरह से हैंग कर ली है और यहाँ पे मैंने एक एडहेसिव हुक पे ये जो ऑर्गेनाइज़र है हमारी जो ये बैंगल वाली, तो इसको मैंने यहाँ पे हैंग कर ली है और ये एक बहुत अच्छी हमारी टॉयल ऑर्गेनाइज़र बन के रेडी है। तो आपके पास भी अगर टॉयल ऑर्गेनाइज़र नहीं है तो आप ये जो बैंगल है आपके पास पड़े रहे इसका यूज़ करके अपने घर के लिए एक टॉयल ऑर्गेनाइज़र बना सकते हो। कुछ भी खाने के सामान के साथ हो या फिर घर के लिए कुछ सामान के साथ इस तरह के जो जिपलॉक बैग्स है ये हमें मिल जाती है, जो कि हमारे घर के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होती है। तो ये जो बैग्स है इसका जो जिप है ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी की आती है, जो कि बहुत ही ज़्यादा टाइट होती है और इस पे लिखा भी हुआ हुआ होता है कि आप इसको रीयूज़ कर सकते हो। तो चलिए देखते हैं किस तरह से आप इन बैग्स का रीयूज़ कर सकते हो। तो फ्रेंड, जब भी हम ट्रैवल करते हैं तो हमारे साथ हम बहुत सारे छोटे-छोटे सामान को एक साथ लेके जाते हैं। जैसे कि हमारे जो ब्यूटी एसेंशियल्स है, ये जो हम मेकअप में यूज़ करते हैं, ये सब सामान तो हम लेके जाते ही हैं। तो ये सब सामान को अच्छे से Organize करने के लिए भी आप इस तरह का बैग्स का यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे आप सारे जो पाउडर है, आपके जो लिप्स के जो लिपस्टिक्स वगैरह है, क्लिप्स वगैरह है, आईलाइनर है, रबर है, सारे सामान एक साथ, परफ्यूम वगैरह सारे सामान एक साथ आप यहाँ पे रख लीजिए। और ये देखिए जिप को इस तरह से लगा लीजिए और आपका जो ये बैग है ये एकदम रेडी है। और इसके साथ आप बहुत अच्छे से आपका जो सामान है ये Organize रहेगा। इस तरह से भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। और जब भी हम ट्रैवल करते हैं तो ये जो टूथब्रश वगैरह, टूथपेस्ट ये सब भी हम लोग लेके जाते हैं। तो इन सारे सामानों को भी आप ये जो बैग्स है इस पे डाल के अच्छे से Organize करके लेके जा सकते हो, जिससे कि आपका जो सामान है ये इधर-उधर ना हो और अच्छे से इस तरह की बैग्स पे अच्छे से Organize होके रहे।
हम जो इस तरीके का जो मास्क यूज़ करते हैं उसका जो हम इसको यूज़ करके थ्रो कर देते हैं, लेकिन इसका जो ये साइड में जो ये रबर है वो हमारे बहुत काम की चीज़ है। इन रबर्स का आप यूज़ कर सकते हो। इन रबर्स को आप मास्क से हटा के ये देखिए हम इसको यूज़ कर सकते हैं अपने रबर बैंड की तरह ही। जिस जिस तरीके से हम रबर का यूज़ करते हैं ये सब रबर को भी हम उसी तरीके से यूज़ कर सकते हैं अपने घर पे जहाँ पे भी हो। तो ये देखिए कोई भी सामान को हम इस रबर के साथ सिक्योर कर सकते हैं। आपके किचन में अगर काउंटर टॉप पे ही आप सभी जो किचन अप्लायंसेस है उसको रखते हो तो उसको डस्ट से बचाने के लिए आप इस तरीके का बैग का यूज़ कर सकते हो, जो कि हमें मिल जाता है मार्केट से, कॉटन की बैग्स है। तो इसको आप ढकने के लिए यूज़ कर सकते हो अपने अप्लायंसेस को। बहुत अच्छे से ये इससे ढक जाता है हमारा जो अप्लायंसेस है। अगर काउंटर टॉप पे ही आपका अप्लायंसेस रहता है तो इस तरीके से आप जब भी इसका यूज़ ना करते हो तो इसको इस तरह से ढक के रख सकते हो। एक पुराना हैंकी या फिर कोई भी कॉटन की थैली ले लीजिए और वहाँ पे थोड़ी सी लौंग, दालचीनी और चावल डाल के एक थैली जैसा बना लीजिए और इसको आप अपने जो वार्डरोब है वहाँ पे रख दीजिए ताकि मानसून की वजह से कपड़ों पे मॉइस्चर ना लगे और उस पे उसमें से गंदी स्मेल भी ना आए। अपनी बेडशीट को उसके पिलो कवर्स के साथ अच्छे से Organize करने के लिए आप बेडशीट को फोल्ड करके कुछ इस तरह से बेड पे लगा लीजिए और उसके बाद उसके पिलो कवर्स को इस तरीके से आप इसी तरीके से रखते हुए जाए और उसके बाद अपनी जो बेडशीट है उसको आप इसी तरह से फोल्ड कर लीजिए। और उसके बाद ये देखिए आपका जो बेडशीट है वो पिलो कवर्स के साथ कितने अच्छे से Organize हो गया है। तो बहुत कम जगह भी ले रखा है। तो इसी तरीके से आप अगर बेडशीट को अच्छे से Organize करोगे तो आपका जो है स्पेस भी कम लेगा और बहुत अच्छे से आपके बेडशीट और पिलो कवर्स अच्छे से मिल भी जाएंगे। तो इस आइडिया के साथ भी आप अपने बेडशीट को पिलो कवर्स के साथ Organize करने की ट्राई कर सकते हो। तो दोस्तों यहीं तक थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और आप मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के साथ साथ पास में दिए गए घंटे को भी एक बार ज़रूर हिट कीजिएगा ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो आपको तुरंत पहुंच जाए। तो मैं मिलूँगी आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।